Hello friends, once again welcome back to my channel. आप सभी लोगों का हमारे चैनल में स्वागत है। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि सीजीएल का एग्जाम हो रहा है, तो उसके रिगार्डिंग हम लोग प्रीवियस ईयर पेपर्स को सॉल्व कर रहे हैं और उसमें फोकस कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ जीएस के पोर्शन को, जीएस के सेक्शन को। तो देखिए, चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ये दो हज़ार बाईस का पेपर है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं बता दूं कि जैसे कि यूपी ट्रिपल एस सी के थ्रू कई सारी भर्तियां आने वाली हैं और कई सारी भर्तियां पेंडिंग में हैं जो जिनका मेंस एग्जाम होने वाला है। और एन टी पी सी का भी नोटिफिकेशन आ गया है और फॉर्म भी फिल होने लगा है। तो अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं और अच्छे से और एक जॉब सिक्योर करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करें। इस जो अपकमिंग एग्ज़ाम्स हैं उनसे रिलेटेड वीडियोज़ जो हैं वो हमारे चैनल पे आना स्टार्ट हो जाएंगे कंटिन्यूस। तो आप लोग को अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी पर्वत श्रृंखला में नवीन वलित पर्वत है? तो इसमें से कौन सा नया वलित पर्वत है? तो सबसे नया क्या है? आल्प्स पर्वत श्रृंखला। बंगाल में पहली इंग्लिश फैक्ट्री में आ, मतलब कहाँ पे, सॉरी किस सन में हुगली नदी के तट पर स्थापित की गई थी? तो कहाँ पे ये तो पता ही है, बंगाल में लिखा हुआ है। तो इंग्लिश फैक्ट्री जो है सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में हुगली नदी के तट पर स्थापित की गई थी। सबसे अधिक स्टूडियो रिकॉर्डिंग्स के लिए आशा भोसले का नाम Guinness book of record world record में किस वर्ष दर्ज किया गया था? तो याद रखिएगा दो हज़ार ग्यारह में। निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य में उत्तर पूर्वी मानसून के कारण अक्टूबर और नवंबर के दौरान वर्षा होती है? तो तमिलनाडु में होती है। हाँ, चाल की एस आई इकाई मतलब क्या है? तो आपको चाल की एस आई इकाई जो है स्टैंडर्ड, वो आपको पता होना चाहिए, मीटर प्रति सेकंड है। ठीक है, कौन सा कथन इसमें से सत्य है? सरकार द्वारा पेश किया गया वेतन विधेयक एक पूंजीगत व्यय है, ये गलत है। ठीक है, ये पूंजीगत व्यय नहीं है, राजस्व व्यय है। और सरकार द्वारा किसी कंपनी में किया गया विनिवेश एक प्रकार की पूंजीगत प्राप्ति है, ये आपका सही होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, ये करंट का क्वेश्चन है, फिलहाल देख लेते हैं। दो हज़ार उन्नीस में इक्कीस जून को किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उत्तर उत्सव में एक हिस्से में भाग लिया? तो आपको याद रखना है रांची में। ठीक है, अब ये आप लोग करंट को देखते हुए ये दो हज़ार अभी चौबीस में जो हुआ है वो किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आ, मतलब सॉरी अभी ये हाल ही में एक रिकॉर्ड रिकॉर्ड हुआ है जिसमें कई आ, मतलब लोगों ने I think एक हज़ार आठ या ऐसा कुछ है, सबसे ज़्यादा लोगों ने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। तो वो कहाँ पे, याद रखिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ I T F दो हज़ार इक्कीस के नियमों के अनुसार टेनिस कोर्ट की मानक लंबाई कितनी होनी चाहिए? तो three twenty three point seven seven metre होनी चाहिए। काशी यात्रा योजना की शुरुआत सरकार द्वारा शुरू की गई की गई थी कहाँ से? कर्नाटक से। ठीक, सॉरी कर्नाटक की सरकार द्वारा शुरू की गई थी।
थाईपुसम उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो तमिलनाडु में थाईपुसम मनाया जाता है। कुल्लू दशहरा एक रंगोत्सव है जो मुख्यतः किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में मनाया जाता है? तो हिमाचल प्रदेश में मनाया जाता है। दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ने वाला एक नेशनल हाईवे नेटवर्क आ, क्या नाम है जिसका? स्वर्णिम चतुर्भुज कहलाता है। ठीक, जो दिल्ली, मुंबई और चेन्नई कोलकाता को जोड़ता है। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था? तो चौरी चौरा की घटना के बाद महात्मा गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। आपको बताना है कि चौरी चौरा की घटना कब हुई थी। शिक्षक दिवस दो हज़ार बाईस के अवसर पर Indian science technology and engineering facility map I S T M I S T M ने वैज्ञानिक रूप से इच्छुक महिलाओं के प्रयासों को मजबूत करने के लिए एक पहल की शुरुआत की। इस पहल का नाम आपको बताना है क्या है? तो नाम क्या था? वेस्ट था। समपारिस्थितिकी को समपारिस्थितिकी को निम्नलिखित में से किस रूप में परिभाषित किया जा सकता है? तो पारिस्थितिकी की एक शाखा जो पारिस्थितिक समुदायों की संरचना, विकास और वितरण से संबंधित है। ठीक, याद रखिएगा। इनमें से कौन सा कथन संगम साहित्य के संदर्भ में सही है? तो इन ग्रंथों को कवियों के सम्मेलनों में रचा और संकलित किया जाता था, ये सही है। संगम साहित्य को मदुरै शहर में आयोजित किए गए कवियों के सम्मेलनों में संकलित किया गया था, मतलब दोनों सही है। ठीक है, तो ऑप्शन वन और टू दोनों सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से एक फोमाइट की पहचान कीजिए। तो फोमाइट इसमें से कांच जो होता है वो फोमाइट होता है। आधुनिक पारिस्थितिकी के जनक कौन है? तो E P Odum, sorry O P E P Odum कौन है आधुनिक पारिस्थितिकी के जनक? E P Odum. Kuchipudi नेत्र शैली नृत्य शैली की उत्पत्ति भारत के किस राज्य में हुई थी? तो याद रखिएगा आंध्र प्रदेश, कुचिपुड़ी। ठीक है, अब आ, मेरे इस चैनल पे आपको लोक नृत्य से नृत्य शैली से एक वीडियो रिलेटेड मिल जाएगा, आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। वीडियो में शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से बताया गया है कि किस तरीके से नृत्य शैली याद किया जाए, उसको देख लीजिएगा एक बार। भारत के संविधान का अनुच्छेद बीस किस से संबंधित है? तो एक से लेकर के ज़्यादा नहीं, बस पैंतीस से मतलब पैंतीस चालीस अनुच्छेद तक एक बार सरसरी निगाह से जरूर देख लीजिएगा, इसके बीच में से एक क्वेश्चन जरूर आना है। तो अब अनुच्छेद बीस का है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पीट कोयले में निम्न कार्बन और उच्च नमी की मात्रा होती है, तो पहला ऑप्शन जो है वो निम्न और उच्च वाला सही हो जाएगा। सी आर पी एफ के सैंतीसवें महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था उस समय सुजय लाल थाउसेन को, तो इसको जो अभी प्रेजेंट में है उसको याद करिएगा, किस नंबर के महानिदेशक हैं और क्या नाम है उनका।
हाँ, अब देखिए यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन आ गया एक। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद सिक्किम राज्य के संबंध में विशेष प्रावधानों से संबंधित है? तो तीन सौ इकहत्तर एफ, तीन सौ सत्तर आपका जम्मू कश्मीर, तीन सौ इकहत्तर एफ जो है वो अनुच्छेद सिक्किम से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, निम्नलिखित में से किसने अपने परंपरागत पेशे को छोड़कर शस्त्र को अपना लिया और कर्नाटक में अपना राज्य सफलतापूर्वक स्थापित किया? तो कदम्ब मयूर शर्मण, याद रखिएगा कदम्ब मयूर शर्मण जो हैं इन्होंने अपने पेशे को छोड़कर शस्त्र उठा लिया और कर्नाटक में अपना राज्य जो है सफलतापूर्वक स्थापित किया। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, आज का लास्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो उनका मतलब मेन अध्यक्ष कौन होता है? तो वो प्रधानमंत्री होता है। याद रखिएगा नीति आयोग का प्रधानमंत्री कौन होता है, सॉरी अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। तो इस तरीके से आज पच्चीस क्वेश्चंस हम लोग के फिर से ख़त्म हुए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो जो है बहुत ही हेल्पफुल आपके लिए साबित हो रहा होगा और आप इस वीडियो को ज़रूर देखेंगे और लाइक और शेयर भी करेंगे। साथ ही साथ टेलीग्राम हमारे जो ग्रुप है टेलीग्राम का उससे भी जुड़ेंगे। तो वीडियो को शेयर और लाइक करें। अगर आपको एन टी पी सी, एक बार फिर से बोल दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ, एन टी पी सी और अपकमिंग एग्ज़ाम जो है U P S I A S I का जो एग्ज़ाम होने वाला है उससे रिलेटेड अगर आपको क्वेश्चन चाहिए हो, प्रीवियस ईयर पेपर चाहिए हो, तो आप हमें नीचे दिए हुए लिंक पे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आप कमेंट में एक कमेंट के मतलब माध्यम से छोड़ सकते हैं, बता सकते हैं कि आपको अपकमिंग वीडियो किस चीज़ पे चाहिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।